हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे। इस video में हम बात करने वाले हैं बिहार बोर्ड एग्जामिनेशन बोर्ड जो intermediate में नामांकन हेतु आप सभी का बहुत सारा प्रश्न आ रहा था। तो सभी प्रश्न को मैं कमेंट में ज़्यादा बात नहीं कर सकता हूँ, यह यूट्यूब के पॉलिसी के खिलाफ होता है, इसलिए मैं सोचा कि सभी कमेंट को एक एक बार देखता हूँ, उसके सभी को जवाब को जितना हो सके मैं जवाब देने की कोशिश करूंगा। तो वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो अंत तक देखिए, क्योंकि आप वीडियो को थोड़ा देखते हैं और आप गलती कर देते हैं और उसके बाद कहते हैं आपने ही बताया नहीं। वीडियो को अंत तक देखिएगा, अंत तक देखने से आप सभी को पूरा जानकारी मिलेगा। तो आप वीडियो को अंत तक देखिएगा। तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी को मिलती रहे। तो एक एक कमेंट को देखेंगे और उसको अच्छे से अच्छे समझाने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले कमेंट को, फर्स्ट कमेंट को ओपन करते हैं, इसका स्क्रीनशॉट लिया हूं कमेंट कर ये बता रहे हैं कि इनका तो आंसर मैंने दे दिया है, बट ये सोचा कि आप सभी को बता दें। इनका कहना यह है कि स्लाइड अप करने के बाद मेरा दूसरा कॉलेज में नाम आ गया है, मगर उसमें एडमिशन नहीं लेना चाहता हूँ, तो क्या मेरा एडमिशन कैंसिल हो जाएगा? और फिर से स्लाइड अप करना चाहता हूँ तो क्या मुझे सेकेंड कॉलेज में एडमिशन लेना होगा? तो इनका कहना यह है कि मैंने जो स्लाइड अप किया था उसमें फर्स्ट कॉलेज में आप, मैंने अपना एडमिशन करा लिया और उसके बाद सेकंड कॉलेज में भी नाम आया है, उसमें भी मैं एडमिशन नहीं कराना चाहता हूं, तो फिर क्या एडमिशन कराना पड़ेगा सर? जी हाँ, आपको बता दें कि जिस तरह आपने फर्स्ट कॉलेज में नाम लिखाकर उसके बाद स्लाइड अप किया, उसी तरह आपको सेकंड कॉलेज में भी नाम लिखाकर उसके बाद स्लाइड अप करना होगा। उसके बाद थर्ड मेरिट लिस्ट में आपका नाम आएगा। तो इस तरह करके आप अपना एडमिशन करा सकते हैं। और दूसरा कमेंट रवि प्रकाश की तरफ से है, ये पूछ रहे हैं कि स्लाइड अप के बाद पहले कॉलेज में एडमिशन कैंसिल हो जाएगा, प्लीज रिप्लाई मी सर। तो जी हाँ, आपको बता दें कि जब आपने स्लाइड अप किया था और आपका सेकंड मेरिट लिस्ट में नाम आ गया है तो आपका फर्स्ट वाले कॉलेज से नाम आपका कैंसिल हो जाएगा, आपको सेकंड कॉलेज में आपका एडमिशन कराना होगा। इसी तरह बढ़ते हैं तो ये नेक्स्ट कमेंट रंजन कुमार की तरफ से पूछ रहे हैं कि सर जिसका स्लाइड अप डीएक्टिव हो गया है क्या फिर से स्लाइड अप कर पाएगा, प्लीज मी हेल्प। तो आपको बता दें कि हाँ, अगर आपका डीएक्टिव हो गया है तो आप सेकंड लिस्ट आया है तो इसमें आप जाकर स्लाइड अप कर सकते हैं। आप स्लाइड अप कीजिए, वहां पर आप देखिए लिंक ओपन हो रहा है तो आप स्लाइड अप कर सकते हैं। इस तरह आप अपना सेकंड लिस्ट में अगर आप चाहते हैं तो स्लाइड अप कर सकते हैं। फिर इसके बाद अगला कमेंट देखते हैं। नेक्स्ट कमेंट अभिनंदन कुमार की तरफ से यह है कि सर मैंने स्लाइड अप किया था पर अब लिखा आ रहा है कि आपने स्लाइड अप पहले ही लिस्ट में नाम आ चुका है। तो आपको बता दें कि शायद आपने दोबारा ओटीपी फिल कर दिया होगा। आपको बता दें क्योंकि एक बार लिखा आ रहा था ओटीपी फिल करने के लिए, वो स्लाइड अप के एक्टिव करने के लिए, और दूसरा ओटीपी आ रहा था वो डीएक्टिव करने के लिए, तो शायद आपने दोबारा ओटीपी फिल कर दिया होगा, इसलिए आपका सेकंड मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आया। तो आपको रिकमेंड करना चाहते हैं कि आप फिर से स्लाइड अप करके देखिए, आपका कॉलेज में शायद नाम आ जाए दूसरे कॉलेज में। फिर बढ़ते हैं इसके नेक्स्ट कमेंट। अगला comment DP bullet live stream की तरफ से ये कह रहे हैं कि स्लाइड अप से मेरा दूसरा कॉलेज आ गया है बट फिर से दोबारा रुपया लगेगा, प्लीज रिप्लाई।
तो हम आपको बता दें कि, कि आपने इंटीमेशन लेटर डाउनलोड किया है, उसके नीचे स्क्रॉल करके पढ़िएगा, वहाँ पर साफ साफ लिखा आ रहा है कि जितना अगर आप में जैसे ये कॉलेज में आपका मतलब कि चौदह सौ पंद्रह सौ रुपया दिए हैं एडमिशन कराने के लिए, अगर आपका सेकंड कॉलेज में नाम आया उसमें सोलह सौ लग रहा है तो आपको दो सौ ज़्यादा रुपया देना पड़ेगा। यहाँ पर वहाँ पर साफ साफ लिखा रहेगा उतना ही ज़्यादा देना पड़ेगा। अगर कम है तो आपको एक मंथ के अंदर वो वापस पैसा रिटर्न कर दीजिएगा। यहाँ पर वहाँ पर साफ साफ लिखा आ रहा है कि आपको दोबारा पैसा नहीं देना पड़ेगा आपको एडमिशन कराने के लिए। तो आप निश्चिंत रहिए, आपको दोबारा एडमिशन कराने के लिए कोई भी चार्ज नहीं देना पड़ेगा। फिर इसका अगला कमेंट यह है कि इन, इन्हीं का कमेंट है, ये पूछ रहे हैं कि सर फिर से स्लाइड अप कर सकते हैं। तो हम हम आपको बता दें कि जिस तरह आपने फर्स्ट कॉलेज में एडमिशन कराकर स्लाइड अप किया, उसी तरह आपको सेकंड कॉलेज में भी एडमिशन कराना होगा। उसके बाद ही आप स्लाइड अप प्रक्रिया का यूज कर सकते हैं। बिना सेकंड कॉलेज में एडमिशन कराए आप थर्ड स्लाइड अप के लिए यूज नहीं कर सकते हैं। तो आप अगर आप नहीं चाहते हैं कि सेकंड कॉलेज में भी नाम आया है, अगर उसमें भी आपका मनपसंद कॉलेज नहीं मिला है तो आप स्लाइड अप कर सकते हैं। बट आपको क्या करना होगा, सेकेंड कॉलेज में आपको एडमिशन कराना होगा। एडमिशन कराने के बाद आपका आपका स्लाइड अप प्रक्रिया ओपन होगा। बिना एडमिशन कराए अगर आप स्लाइड अप करते हैं तो वह मान्य नहीं होगा, क्योंकि इसमें इंटरलेट्स क्योंकि इंटीमेशन लेटर में साफ साफ यह बताया गया है। तो आप पहले एडमिशन करा ले, उसके बाद अपना नामांकन कराए। तो इस तरह एडमिशन से लेकर बहुत सारा डाउट था, तो जो मैंने इस video में क्लियर करने की कोशिश किया हूँ। आपको और भी डाउट या कंफ्यूजन हो तो आप video में कमेंट करके पूछ सकते हैं, हम बताने की कोशिश करेंगे। यही सब डाउट को देखते हुए मैंने एक व्हाट्सएप ग्रुप बनाया है, जिसमें आप सभी को अपना कोई भी कंफ्यूजन हो या डाउट हो तो उसमें आप पूछ सकते हैं और आपसे हमसे संपर्क कर सकते हैं। तो आपको व्हाट्सएप ग्रुप बनाया गया, उसका लिंक आप सभी को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाकर आप व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन कर सकते हैं या कमेंट बॉक्स में भी उसका लिंक मिल जाएगा, वहां से आप जाकर व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन कर सकते हैं। वहां से अपना कोई भी कंफ्यूजन या डाउट हो पूछ सकते हैं, क्योंकि मैं यूट्यूब कमेंट में ज़्यादा आपका रिप्लाई नहीं कर पाऊंगा, इसलिए आपके लिए यह बनाना पड़ा। वहां से जाकर आप ज़्यादा से ज़्यादा हमसे बात कर सकते हैं और हमसे जुड़ सकते हैं। तो आप व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कीजिए और इस video को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि उनका भी कंफ्यूजन दूर हो। तो आपको थोड़ा सा भी video अच्छा लगा हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।